तो कैसे हो मेरे प्यारे भाई बंधुओं? तो गाइस आज मैं आपको बताने वाला हूं एक ऐसा Minecraft का iron farm जो कि आपको आयरन के इंगट्स नहीं बल्कि आयरन के ब्लॉक्स देगा। और ये फार्म हमारे Minecraft 1.21 के लिए होने वाला है, जो कि bedrock edition, Java edition, pocket edition तीनों में वर्क करेगा। साथ साथ में भाई हम लोग इसमें ऑटो क्राफ्टिंग वाला मेथड यूज करेंगे, जो कि बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है और एकदम ब्रांड न्यू मेथड है 1.21 का, जो कि शायद अभी तुम्हारे पास नहीं होगा, पर हाँ कुछ टाइम बाद तुम्हारे पास भी आ जाएगा। बाकी यार इस वाले फार्म को बनाने से पहले मैं तुम्हें कुछ यहाँ पे चीज़ें बता देना चाहता हूँ। सबसे पहले ये जो फार्म है भाई, ये हमारे किसी भी विलेज से या फिर किसी भी बेड से 150 ब्लॉक्स दूर बनेगा। 150 या उससे ज़्यादा ही ब्लॉक्स होंगे भाई तब भी चलेगा, पर हाँ विलेज से कम से कम 150 ब्लॉक्स दूर इसे रखना। और भाई साथ में यहाँ हम लोग भाई कुछ ना विलेजर्स वगैरह लेके आएंगे, तो उनका बंदोबस्त तुम पहले करके रख लो। बाकी जो MATERIAL LIST है उसे भाई मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है, एक बार जाके चेकआउट कर लेना, तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। बाकी चलो फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस पहले भाई तुम्हें यहाँ पे किसी भी टाइप की लीव्स को लेना है और यहाँ तुम्हें उन लीव्स की मदद से एक नाइन बाई नाइन का स्क्वायर बना के कंप्लीट करना है। यस गाइस नाइन बाई नाइन का बनाना। अगर भाई तुम लोग इसमें थोड़ी सी भी दिक्कत करोगे तो भाई तुम्हारा फार्म शायद से वर्क नहीं करेगा, इसलिए एकदम परफेक्ट मेजरमेंट्स के साथ पूरा फार्म बनाना है तुम्हें। तो भाई इसके बाद तुम्हें यहाँ पर जो है भाई तीन तीन ब्लॉक्स डिग करना है यहाँ पे चारों साइड में हमारे इस स्क्वायर के। तो भाई ये इससे पता क्या होगा, यहाँ पर जो हम लोग आगे जाके एक बड़ा सा गड्ढा करेंगे उसे बनाने में हमें बहुत ज़्यादा आसानी होगी और जो हमारी भाई यहाँ पे मेजरमेंट्स है उनमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो भाई पहले यहाँ पे देखो मेरी आखिरी साइड बची है, मैंने इसे भाई तीन ब्लॉक डिग कर दिया। अब मैं सिंपली जितना भी मैंने एरिया यहाँ पे आउटलाइन करके रखा है मैं इस पूरे को यहाँ पे क्लीन कर दूंगा और यहाँ पे जो है भाई एक बहुत ही बड़ा गड्ढा बन के रेडी हो जाएगा, तीन ब्लॉक्स डीप, और वो कुछ इस टाइप का देखने में लगेगा। तो भाई इतना होते हमें भाई फार्म के अंदर जाना है और यहाँ पर जो है हमें भाई एक ब्लॉक छोड़ते हुए एक पूरा ना यहाँ पे स्क्वायर वापस से बनाना पड़ेगा। जैसे कि भाई तुम लोग देख पा रहे हो यहाँ भाई देखो मैंने साइड की जगह को छोड़ रखा है और मैं जो बीच वाला एरिया है ना वहीं पे एक स्क्वायर नया बना रहा हूँ, जो कि भाई एक फाइव बाय फाइव का स्क्वायर बन के रेडी होगा एकदम एंड में जाके। तो देखो तुम्हें जैसे कि दिख रहा है ये कुछ इस टाइप का हो चुका है और यहाँ अगर तुम लोग इसे मेजर करोगे ना तो भाई ये पूरा एक फाइव बाय फाइव का स्क्वायर है। और भाई यहाँ पे मैं इसको पूरा का पूरा क्लीन कर दूंगा और भाई जैसे ही ये पूरा का पूरा क्लीन हो जाएगा ये एकदम प्लेन बन जाएगा। और भाई इसके अंदर देखो हमें टोटल तीन स्क्वायर देखने को मिल जाएंगे, एक नाइन बाय नाइन का, उसके अंदर सेवन बाय सेवन का और उसके अंदर फाइव बाय फाइव का। और भाई इसके बाद जो है मैं सिंपली यहाँ पर जो है पांच ब्लॉक डिग कर लूंगा चारों साइड में, जैसे कि भाई हमने पहले भी करा था ना तीन तीन ब्लॉक डिग करते चारों साइड में, सेम तरीके से भाई यहाँ मैं पांच पांच ब्लॉक डिग कर रहा हूँ इस वाले के अंदर। और यहाँ भाई ये बहुत ही ज़्यादा डीप बनने वाला है, तो एक बार ज़रा ध्यान से इसे भाई काउंट करते हुए करना, अदरवाइज दिक्कत भी हो सकती है। उसके बाद भाई तुम्हें वापस से जितना भी एरिया है इस पूरे को भाई साफ कर देना है और यहाँ पे एक बहुत ही ज़्यादा बड़ा गड्ढा बना के रेडी करना है, जैसे कि हमने पहले भी करा था। तो फटाफट से मैं इसको भी पूरा क्लीन करके तुम्हें दिखाता हूँ कि कैसा लग रहा है देखने में।
तो गाइज़ ये पूरा यहाँ तक होते ही कुछ इस टाइप का देखने में लगेगा। भाई यहाँ हमने बेसिकली अभी कुछ ज़्यादा नहीं करा, हमने बस यहाँ पे गड्ढे करे हैं ताकि भाई हम लोग इसके अंदर पूरा फार्म सेट कर सकें। अब भाई तुम्हें सिंपली कोई सा भी ब्लॉक लेना है तो तुम लोग चाहो तो भाई यहाँ कॉबलस्टोन ले सकते हो। तो मैं कुछ उसे इस टाइप से प्लेस कर देना है और यहाँ तुम्हें सिमिलरली दूसरी साइड भी ये काम करना पड़ेगा। और इतना करते ही इसके बाद जो है तुम्हें इसके ऊपर बेड प्लेस करना है, ठीक है। फिर तुम्हें जो है सिमिलरली दूसरी साइड भी करना है और उसके बाद जो है तुम्हें नीचे के ब्लॉक्स को तोड़ देना है। और ये ज़रा ध्यान से तोड़ना, अदरवाइज दिक्कत हो सकती है। यहाँ तुम लोग भाई ब्लॉक्स पे आउटलाइन वाला जो ऑप्शन है उसे ऑन कर लेना, तो तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा आसान भी हो जाएगा इसे तोड़ना। बाकी भाई ये गलती से टूट गया, इसे फिल कर देते हैं हम लोग और फिल हो जा भाई, कैसे फिल होगा, हो गया। और यहाँ पर जो है सिमिलरली भाई मैं दूसरी साइड भी वाला काम करने वाला हूँ, सारे के सारे ब्लॉक्स को रिमूव करने वाला हूँ। तो भाई सारे ब्लॉक्स रिमूव होते ही हमें जो है इसके नीचे वापस से बेड लगाने चालू करने हैं और भाई सिमिलरली हमें दूसरी साइड पर भी वाला काम करना होगा। और भाई इतना काम होते ही तुम्हें जो है भाई यहाँ पे अपने जो ब्लॉक्स है उन्हें फिल करना स्टार्ट करना है। और यहाँ तुम्हें सिंपली एक प्लेटफॉर्म बनाना होगा इसके ऊपर, ताकि भाई यहाँ हम लोग आगे का फार्म बिल्ड कर सकें। और भाई यहाँ भाई तुम लोग जैसे कि मैंने पहले बोला, तुम लोग यहाँ पे कॉबलस्टोन का यूज़ कर सकते हो, तुम लोग किसी भी ब्लॉक का यूज़ कर सकते हो। यहाँ मैं टफ ब्लॉक इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि यार ये 1.21 में एकदम ब्रांड न्यू ब्लॉक ऐड होंगे और भाई ये 1.21 का ही ट्यूटोरियल है, तो भाई इसलिए मैंने यूज़ कर रहा हूँ। और बाकी यार इतना काम होते ही अब तुम्हें भाई दीवार के अंदर भी कुछ ब्लॉक्स को डिग करना पड़ेगा। पहले भाई मैं यहाँ पे चारों साइड ना दो दो ब्लॉक डिग कर रहा हूँ और यहाँ पे भाई इसके बाद जो है मैं आगे का काम तुम्हें बताता हूँ कैसे करना है। अब भाई मैं एक साइड में यहाँ पे दो ब्लॉक डिग करूंगा और दूसरी साइड पे भाई दो ब्लॉक डिग करूंगा। फिर भाई मैं एक एक ब्लॉक डिग करूंगा दोनों साइड पे। सिमिलरली भाई यहाँ पे मैं एक एक ब्लॉक डिग करूंगा। ये गलती से मैंने दो कर दिया भाई, फ्लो फ्लो में आके इसे बंद करता हूँ। और यहाँ पे देखो मैंने वापस से दो दो ब्लॉक डिग करने हैं। तो भाई मैं इस तरीके से यहाँ पे जो है इसके बाद सारी सारी फ्लेचिंग टेबल लेके आऊंगा और यहाँ पे फिल करना स्टार्ट कर दूंगा। फ्लेचिंग टेबल से पता है क्या होगा, जो हमारे आगे आगे जो विलेजर आएंगे ना भाई वो जॉब्स ले लेंगे और वो हमारे फार्म को स्टार्ट कराने में हेल्प करेंगे। तो भाई ये मैंने चारों साइड पे कर दिया है और यहाँ मैंने इन टोटल भाई ट्वेंटी फ्लेचिंग टेबल को यूज़ करा है। भाई फ्लेचिंग टेबल को यूज़ करना क्योंकि उससे ये फार्म बहुत ज़्यादा बढ़िया तरीके से वर्क करता है। फिर भाई तुम लोग सिंपली यहाँ कुछ टॉर्चेस वगैरह प्लेस कर दो ताकि भाई यहाँ थोड़ी बहुत रोशनी बनी रहे और यहाँ कोई ज़ॉम्बी वगैरह स्पॉन होके हमारे फार्म को ख़राब ना कर दे। बस इसलिए यहाँ तुम्हें टॉर्चेस लगानी है, बाकी मैंने ज़्यादा ही लगा दी। अब भाई यहाँ ना भाई तुम्हें दो विलेजर्स को लेके आना है और तुम्हें उन्हें ब्रीड कराना है। मैं भाई अभी क्रिएटिव मोड में हूँ भाई, इसलिए यहाँ पर जो है भाई मैं एग्स का यूज़ कर रहा हूँ। और यहाँ भाई जब तुम लोगों ने ब्रीड कराओगे भाई तुम्हें यहाँ पे कुछ चीज़ें याद रखनी पड़ेंगी। सबसे पहले भाई अगर तुम्हारे जो विलेजर हैं वो अगर बेबी विलेजर में कन्वर्ट होते हैं, मान लो जैसे कि अगर तुम दो विलेजर को ब्रीड करोगे तो भाई वो बेबी विलेजर्स पैदा करेंगे। तो भाई तुम्हें वेट करना है उन बेबी विलेजर्स के बड़े होने का, क्योंकि यार कभी कभार ऐसा होता है जो हमारे बेबी विलेजर्स हैं वो बड़े होकर ना एक ग्रीन सूट वाले विलेजर में कन्वर्ट हो जाते हैं, जो कि भाई हमारे इस फार्म को ख़राब कर देता है। तो भाई इसलिए थोड़ा सा वेट करना, उन विलेजर्स को बड़ा होने देना, उसके बाद ही भाई हमारा इस वाले फार्म को आगे बनाना, ठीक है। और भाई जैसे तुम्हारे पास यहाँ पे ट्वेंटी विलेजर्स रेडी हो जाएँ और वो ट्वेंटी के ट्वेंटी विलेजर्स बड़े हो जाएँ और वो जॉब ले लें, उसके बाद गाइस तुम्हें सिंपली जो है यहाँ पे इसके ऊपर के एरिया को कवर कर देना है। और भाई यहाँ तुम्हें इसके ऊपर भी एक प्लेटफॉर्म बना के रेडी कर लेना है। और भाई इतना करते ही हमारा फार्म रेडी है। अब बस हमें यहाँ पे अपने आयरन गोलम के लिए किलिंग चैम्बर बनाना है।
हमारे आयरन गोलम भी यहाँ पे स्पॉन होने चालू हो जाएंगे। तो भाई किलिंग चैम्बर बनाना भाई one of the easiest task है भाई यहाँ पे। तो तुम्हें सिंपली यहाँ पे कुछ गड्ढे करने हैं और वहाँ तुम्हें एक हॉपर को प्लेस करना है, फिर तुम्हें वहाँ पे भाई एक और हॉपर को प्लेस करना है और यहाँ तुम्हें एक और हॉपर जो है दूसरे हॉपर से कनेक्ट करते हुए प्लेस करना है। और इसके बाद ये तीनों हॉपर ही जो है एकदम मस्त तरीके से कनेक्ट हो चुके हैं। और भाई इसके बाद जो तुम्हें यहाँ पे लेना है कोई से भी साइन बोर्ड, और भाई याद रखना यहाँ अगर तुम लोग सर्वाइवल में हो तो भाई आयरन गोलम को गलती से भी हिट मत करना, नहीं तो वो मार देगा तुम्हें। और यहाँ तुम्हें जो है दो साइन बोर्ड ऊपर और एक साइन बोर्ड नीचे लगाना है और तुम्हारा किलिंग चैम्बर रेडी है बॉस। तो यहाँ पे फटाफट से अब जो है तुम्हें लगाना है लावा बकेट और तुम्हारा किलिंग चैम्बर जैसे कि पूरा तैयार है। अब बस एक दिक्कत यह है कि आयरन गोलम को वहाँ तक लेके कैसे जाए, तो भाई हम लोग यूज़ करेंगे यहाँ वाटर बकेट और साथ में कुछ छोटे मोटे रैंडम ब्लॉक्स का, ताकि भाई वहाँ हम लोग आयरन गोलम को लेके जा सके। तो भाई सिंपली तुम्हें यहाँ पे ब्लॉक को प्लेस करना है और वहाँ तुम्हें उसके ऊपर पानी प्लेस करना है और जैसे मैं कर रहा हूँ तुम्हें वैसे ही करना है सिंपली। और पानी का जो फ्लो है उसे वहां तक पहुंचा दो और उसके बाद जो है तुम्हारे आयरन गोलम खुद ब खुद मरने चालू हो जाए। बाकी ये जो फॉर्म है भाई एकदम मस्त तरीके से वर्क कर रहा है, तो तुम्हें दिखाता हूँ एक बार में। और देखो यहाँ आयरन गोलम मर भी रहा है खुद ब खुद। और यहाँ जो है भाई इस तरीके से तुम्हारा जितना भी आयरन है वो सारा तुम्हारी चेस्ट में चला जाएगा और तुम्हारे पास यहाँ पे ईजिली आयरन कलेक्ट हो जाया करेगा। और भाई यहाँ देखो दूसरा आयरन गोलम भी मर रहा है, साथ में कुछ कैट वगैरह स्पॉन हो रही है, तो उनको मारने के लिए भाई यहाँ तुम लोग या तो कोई फायर कैंप को प्लेस कर दो या भाई तुम लोग वहाँ पे उसे एरोस की मदद से मार सकते हो, तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ भाई मैं फायर कैंप भी लगा लूँ पर भाई वो थोड़ा बहुत ना दिक्कत देता है फार्म को। और बाकी भाई सबसे अच्छा आइडिया ये है कि तुम लोग यहाँ पे एरोस की मदद से कैट्स को मार के ख़त्म कर दो, बाकी तुम्हारा फार्म एकदम मस्त तरीके से चलने वाला है, जैसे कि यहाँ चल रहा है मेरे वाला भी। तो भाई यहाँ पर जो है भाई मैंने सिंपली कैंप फायर लगा के देखा पर उससे कुछ ज़्यादा फर्क नहीं आया। तो भाई अब हम लोग सिंपल सा काम करते हैं, यहाँ हम लोग चेस्ट को कनेक्ट करते हैं अपने हॉपर से, ताकि भाई जितना आयरन है वो सारा हमारे पास कलेक्ट होकर आ जाए करे और कोई दिक्कत भी ना हो। तो भाई तुम्हें सिंपली गड्ढा करके जो है हॉपर वाली साइड पर पहुँचना है। और यहाँ देखो मैं हॉपर की साइड ऑलमोस्ट आ चुका हूँ और भाई यहाँ पे नीचे की तरफ थोड़ा और गड्ढा करते हैं। और भाई इसके बाद देखो मैं सिंपली यहाँ पे अपने चेस्ट को कनेक्ट कर पाऊंगा हॉपर्स की मदद से। बाकी बाकी यहाँ पे ग्लास इसलिए ऊपर लगा रखा है ताकि भाई जो चेस्ट है ये आराम से ओपन हो जाया करे। तुम लोग भाई इस वाले काम को अभी भी कर सकते हो, चाहो तो भाई तुम लोग जब अपना किलिंग चैम्बर बनाओ तुम लोग इस वाले पार्ट को तब भी पूरा कर सकते हो। और भाई इसके बाद जो है तो मैं सिंपली यहाँ पे जितना भी आयरन है वो सारा तुम्हारी चेस्ट के अंदर मिलना चालू हो जाएगा। और भाई अब जो है हमें इसे ऑटोमेटिक जो है आयरन ब्लॉक क्राफ्ट करने के लिए बनाना है। तो भाई उसके लिए भाई मैं सिंपली यहाँ पे 1.21 का क्राफ्टर भी यूज़ करने वाला हूँ। पहले भाई मैंने यहाँ पे दो नीचे हॉपर लगाया है, अब उन हॉपर्स के नीचे यहाँ मैं जो है भाई लगाने वाला हूँ ऑटोमेटिक क्राफ्टर, जो कि भाई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। सिंपली मैं कुछ इस टाइप से इसे हटाऊंगा और यहाँ क्राफ्टर लगा दूंगा। बाकी जो क्राफ्टर है भाई वो एकदम सीधा लगना चाहिए, अदरवाइज वो वर्क नहीं करेगा। और यहाँ मैं थोड़ा सा आयरन गिर गया पर कोई बात नहीं। और भाई इसके बाद जो तुम्हें उसके आगे चेस्ट कनेक्ट कर देनी है, तो मैं उसके लिए कोई भी हॉपर की नीड नहीं पड़ेगी। अब सिंपली भाई यहाँ तुम्हें ना एक लगाना पड़ेगा लीवर या फिर बटन, जो भी तुम्हारे पास अवेलेबल हो भाई तुम लोग उसे लगा सकते हो। उसके बाद भाई आपको यहाँ पे इन दोनों क्राफ्टर के अंदर जो है आयरन ब्लॉक की रेसिपी को लगा के लॉक करना पड़ेगा। लॉक करना भाई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। सिंपली भाई तुम लोग यहाँ पे आयरन इंगट्स को मेरी तरह प्लेस कर दो, यहाँ तुम्हारे आयरन ब्लॉक की रेसिपी यहाँ पे लॉक खुद ब खुद हो जाएगी। सिमिलरली भाई तुम्हें यहाँ पे जो है दूसरे वाले क्राफ्टर के अंदर भी करना पड़ेगा। और इसके बाद जो है तुम्हारा यहाँ पे फार्म रेडी है। अब भाई जैसे जैसे यहाँ पे आयरन आता जाएगा वो इस क्राफ्टर के अंदर आ जाएगा और वो खुद ब खुद यहाँ पे अरेंज हो जाया करेगा। और जो हमारे पॉपी वाले फ्लावर्स हैं वो भाई चेस्ट के अंदर रह जाया करेंगे, तो वही ज़्यादा बड़ी दिक्कत की बात नहीं है। और भाई इसके बाद तुम्हें जो है सिंपली यहाँ पे लीवर को फ्लिक करते जाना है और तुम्हारा यहाँ पे जो है आयरन ब्लॉक रेडी होता जाएगा और तुम्हारे पास यहाँ पे कई सारे आयरन ब्लॉक आ जाएंगे और तुम लोग उन्हें कहीं भी यूज़ कर सकते हो। बाकी भाई यही था आज का हमारा फार्म। बाकी तुम लोग कमेंट्स में फटाफट से जाके बताओ कि तुम्हें ये वाला फार्म कैसा लगा। अगर तुम्हें ये फार्म अच्छा लगा है तो जाके वीडियो को लाइक कर दो, साथ में जाके भाई Instagram पे फॉलो नहीं करके रखा है तो जाके फॉलो कर लो एट द रेट ब्लैक ऑफिशियल। इसके साथ साथ में भाई मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि भाई मैं अपने सेकंड चैनल पे एक नई गेमिंग सीरीज स्टार्ट करने वाला हूँ बहुत ही जल्द, तो भाई उसके लिए तुम लोग चाहो तो भाई जाके मेरे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और बाकी मैं मिलता हूँ तो मैं किसी और वीडियो के अंदर, कोई वीडियो आइडिया हो तो भाई कॉमेंट में बता देना। तब तक के लिए tata bye bye and stay safe. बाकी भाई यहाँ आना, कुछ भी अगर दिक्कत हो तो कमेंट में पूछ लेना।